VoNR settings को आप लोग कैसे इनेबल कर सकते हो अपने किसी भी Xiaomi, Redmi, Poco device में। अगर आपके फ़ोन में MIUI 14 ही क्यों ना हो, फिर भी आप उसे इजीली इनेबल कर सकते हो। कैसे करना है यहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप मेथड बताने वाला हूँ और ऑन करके मैं आपको ये भी चेक करवाऊंगा कि वो वर्किंग है कि नहीं। ये है guys Redmi Note 13 Pro, जिसकी मैंने कल ही वीडियो बनाई थी और मैंने आपको बताया था कि VoNR enable करके दिखाऊंगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो गाइस कि VoNR official setting तो हमारे फ़ोन में है ही नहीं, बट स्टिल मैं आपको ऑफिशियली दिखाऊंगा कि आप इसे कैसे इनेबल कर सकते हो अपने किसी भी Xiaomi फ़ोन में। बहुत ईजी मेथड्स है, बट उससे पहले मैं आपको कुछ टेस्टिंग दिखा देता हूँ। बट उसी के साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ गाइस मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। फाइनली हमारी जो यूट्यूब फैमिली है उसमें साठ हज़ार मेंबर्स कंप्लीट हो चुके हैं। उसके लिए गाइस कंग्रेचुलेशंस आप सभी को, क्योंकि हमने बहुत लंबा सफ़र तय किया है और अभी और तय करना बाकी है। बट उसके अलावा गाइस चेकआउट करते हैं, इसकी पार्टी तो बाद में करेंगे। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है HyperOS MIUI 14 का यहाँ पे आपको लोगो देखने को मिलेगा। और जब भी मैं कहता हूँ कि आपको सबसे पहले HyperOS के जो OS version है उस पर टैप करना है चार बार। बहुत सारे लोगों को गलतफहमी होती है तो वो क्या करते हैं, अपडेटेड सेक्शन में आते हैं, उसके बाद जो HyperOS है उस पर टैप करते हैं, जिससे होता कुछ नहीं है, एडिशनल सेटिंग ऑन हो जाती है। आपने ऐसा नहीं करना है। आपने क्या करना है, आपने ऑन करना है डेवलपर ऑप्शंस को। वो आपको कहाँ मिलेगा, यहाँ पे जो OS version देखने को मिल रहा है इस पर आपने पाँच बार टैप करना है, आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। वो सेटिंग आपको वहीं पे मिलेगी। कहाँ पे मिलेगी मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि नॉर्मली ऑन हो चुका है। ये तो मोर कनेक्शंस आ गए। स्क्रॉल डाउन करते हैं। आपने क्या करना है, आपने जाना है एडिशनल सेटिंग्स में। उन लोगों को बता रहा हूँ जिनको बिल्कुल आइडिया नहीं है। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, क्योंकि बिल्कुल एंड में मिलेगा आपको। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं, जैसे ए आई सबटाइटल्स, इसके बारे में अपकमिंग वीडियोस में बात करेंगे। बट उसके नीचे हमें देखने को मिल जाता है OTG के जस्ट ऊपर हमें देखने को मिलता है डेवलपर ऑप्शन। आपने सिंपली इस पर टैप करना है, ये ऑप्शंस ऑटोमेटिकली ऑन होगा। यहाँ पे आपको ऑप्शन जो देखने को मिलने वाला है वो है नेटवर्किंग में। बट उससे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, कहीं भी आपको VoNR का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है। यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो। हम लोग बिल्कुल एंड तक जाएंगे, कहीं भी हमें आपको वो ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। बट स्टिल मैं आपको दिखाऊंगा कि वो ऑप्शन कहाँ है और ऑफिशियल ऑप्शन होगा वो। तो यहाँ पे हम लोग जाते हैं, स्क्रॉल डाउन करते हैं, कहीं भी हमें ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है। तो ये तो क्लियर हो गया गाइस कि यहाँ पे ओपनली वो ऑप्शन इनेबल नहीं है, जबकि पहले वो इनेबल था। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था तो वो बाहर अवेलेबल होता है, बट स्टिल अब यहाँ पे अवेलेबल देखने को नहीं मिलता है। तो अब वो आपको कहाँ देखने को मिलेगा, वो आपको देखने को मिलेगा नेटवर्किंग वाले सेक्शन में। अब नेटवर्किंग वाले सेक्शन में गाइस आप लोग सिंपली स्क्रॉल डाउन करते हो तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जस्ट थोड़ा सा और स्क्रॉल करते हैं एंड then बस आने वाला है, और हम थोड़ा सा और स्क्रॉल कर देते हैं तब तक, और ये रहा। देन हमें देखने को मिलता है सेलुलर नेटवर्क डिबगिंग। तो आपने क्या करना है, सिंपली इस VoNR setting पर क्लिक करना है। जी हाँ, ये ऑफिशियल वाली VoNR settings है। यहाँ पे अगर आपके पास दो सिम्स है, जिस सिम पे डाटा ऑन होगा वो सेटिंग में आपको इनेबल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिस पे टैप करते ही आपके फ़ोन में VoNR enable हो जाएगा। इसकी टेस्टिंग भी मैं आपको करके दिखाऊंगा, बट यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो। मैं पहले डाटा ऑफ कर दूँ एक बार, और जैसे आप इसको ऑन करते हो अपने फ़ोन में एक बार एयरप्लेन मोड को ऑन कर देना ताकि नेटवर्क रिफ्रेश हो जाए।
तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि मैंने ऑन किया, ऑफ किया, अब हमारा जो नेटवर्क है वो रिफ्रेश हो चुका है। उसके बाद जब भी आप इसको ऑन करोगे ये हर बार नेटवर्क को रिफ्रेश करेगा ऑटोमेटिकली। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे हमें सेकंड ऑप्शन अभी ऑफ देखने को मिल रहा है। एक बार मैं आपको इसकी स्पीड को टेस्ट करके दिखा देता हूँ ताकि आपको आइडिया लग सके। तो इस समय तो मैं रूरल एरिया में हूँ तो यहाँ पे स्पीड कुछ ज़्यादा तो नहीं होगी, बट स्टिल हम लोग चेकआउट कर लेते हैं। तो हमें यहाँ पे अराउंड 80 एम बी पी एस तक की स्पीड देखने को मिल रही है, तो 100 तक हमें देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि डाउनलोडिंग स्पीड इंक्रीज़ हुई है। मैंने आपको पहले वाली नहीं दिखाई, बट वो अराउंड 40 एम बी तक आती है। वो डिपेंड करता है एरिया टू एरिया, तो वो आप चेकआउट कर सकते हो। अपलोड स्पीड तो काफ़ी कम आ रही है। उसी के साथ मैं आपको दिखा देता हूँ कि चेक कैसे करना है। जैसे आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे आपको डाटा का डॉट देखने को मिल रहा है। जैसे आप इसको ऑफ करते हो वो डॉट बंद हो जाता है कि आपके फ़ोन में डाटा यूज़ हो रहा है। जैसे आप इसको ऑन करते हो डाटा यूज़ हो रहा है, वो आपको शो होने लग जाता है। इससे आप लोग सिंपली चेक कर सकते हो कि क्या VoNR सेटिंग्स आपके फ़ोन में प्रॉपर्ली वर्क कर रही है कि नहीं। उसी के साथ कॉलिंग में तो आपको पता लग ही जाएगा, जिनके फ़ोन में कॉलिंग के इशूज़ थे सिंपली ट्राई करो यार, ये इशू आपके फ़ोन में परमानेंटली फिक्स हो जाएगा। बाकी गाइस ये सभी फ़ोन में वर्क करने वाला है, ऐसा कोई बड़ी दिक्कत भी आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो ईजिली गाइस आप अपने किसी भी Xiaomi, Redmi या Poco डिवाइस में इसे ईजिली इनेबल कर सकते हो। इसके बाद जो आपके फ़ोन की कॉलिंग स्पीड है या इंटरनेट स्पीड है वो दोनों इंक्रीज हो जाएगी। तो अगर आपको फीचर पसंद आया होगा गाइस तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, हमारी 60 के की फैमिली को फटाफट 100 के कंप्लीट करवाओ। So guys thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।